Hello friends, welcome to my channel. और आज मैं पुराने वेस्ट कपड़ों से पायदान बना रही हूँ, Doormat बना रही हूँ और जो तरीके से मैं बना रही हूँ बहुत ही आसान तरीका है। तो ये देखिए, मैंने पतली पतली पट्टियाँ काट दी हैं लंबी, और इन पट्टियों की जो चौड़ाई है वो तीन इंच है। तो तीन इंच की चौड़ाई की मैंने पट्टी काटी है, ये देखिए। और सारी पट्टियों की जो है मैंने तीन इंच की चौड़ाई की पट्टी काटी है मैंने सारी पट्टियाँ। तो चलिए आगे बताती हूँ मैं आपको। ये देखिए, ये पुराना सलवार है और इसके ऊपर का जो बेल्ट होता है वो मैंने काट के अलग कर दिया था। इसकी लंबाई अठारह और चौड़ाई बीस इंच है। तो वो जो ये आप तिरछा हिस्सा देख रहे होंगे किनारे से, तो इस पे इसको बराबर करने के लिए मैं वो वाला कपड़ा जो है वो इसकी मैं सिल दूँगी किनारे से। और यहाँ देख रहे हैं आप, यहाँ पे सिल दूँगी मैं, और फालतू कपड़ा जो किनारे का होगा उसे निकाल दूँगी, बराबर कट कर दूँगी। तो ये देखिए मैंने सिल दिया है और फालतू कपड़ा कट कर दिया है। तो चलिए मैं आपको सिलना बताती हूँ। इस पट्टी को बस अंदर की ओर, ये देखिए अंदर की ओर मोड़ के, खुला हिस्से को अंदर की ओर मोड़ कर सिल देना है। अंदर की तरफ रखूँगी मैं ऐसे, आधा इंच छोड़ दूँगी किनारे से। तो ये देखिए, बस मैं इसके ऊपर बाहर से पहले एक सिलाई लगा दूँगी यहाँ पे किनारे से। तो चलिए मैं इसमें सिलाई लगा देती हूँ पहले। तो इसमें पूरा ऊपर से नीचे तक सिलाई लगा देनी है और जो खुला हिस्सा है उसी के ऊपर दूसरी पट्टी को भी ऐसे फोल्ड करके रख देना है और ऊपर से एक सिलाई लगा देनी है। तो फ्रेंड्स, अगर आपको ये video achcha lage तो LIKE और SHARE ज़रूर कीजिएगा और SUBSCRIBE कर लीजिए mere channel को। और mere channel पे और भी कई तरह की वीडियोस हैं, वो आप ज़रूर देखिएगा। तो ये देखिए, मैंने धीरे धीरे जो है सब पट्टियाँ ऐड कर रही हूँ मैं। बस ऐसे ही सिलते जाना है। और ये जो ऊपर का फालतू कपड़ा दिख रहा होगा आपको टेढ़ा मेढ़ा, इनको जो है बाद में सब कट कर देना है बराबर में। ये देखिए मैंने फालतू कपड़ा हटा दिया है किनारे से। और ये देखिए मैं इसकी जो शेप है थोड़ा सा चेंज करूँगी। तो आप चाहें तो ऐसे भी रख सकते हैं, चाहे तो सर्कल बनाइए, चाहे स्क्वायर, रेक्टेंगुलर, कैसा भी बनाइए, रेक्टेंगुलर भी बना सकते हैं। पर मैं थोड़ा सा शेप चेंज करूँगी तो मैं इसको फोल्ड कर लेती हूँ। इसे एक बार और फोल्ड करूँगी।
तो इसमें दूंगी मैं किनारे से थोड़ी सी गोलाई। ये देखिए इस तरीके से मैं इसमें थोड़ी सी गोलाई दे रही हूँ किनारे से। और अब इसको मैं काट दूँगी। तो ये देखिए थोड़ी सी मैंने गोलाई दी है किनारे से। और अब इसमें लगाऊंगी मैं पाइपिंग। तो मैंने जैसे बीच में लगाने के लिए पट्टी काटी थी, बस वही एक पट्टी मैं इसमें भी लगा रही हूँ किनारे से पाइपिंग लगाने के लिए। तो इसको मैं फ़ोल्ड करूँगी और अंदर की तरफ रखूँगी, अंदर से बाहर की तरफ सिलूँगी। ये देखिए ऐसे बस अंदर से बाहर की तरफ फोल्ड करके सिलाई लगा दूँगी। फ्रेंड्स, ये बहुत ही आसान तरीका है वेस्ट कपड़ों से पायदान बनाने का। ये देखिए मैंने सिल दिया है, लगा दी है पट्टी। और अब बाहर की तरफ फोल्ड करके ऐसे, ये देखिए सिलाई लगाने के बाद इसको बाहर की तरफ ऐसे फोल्ड करके आप डायरेक्ट भी सिलाई कर सकते हैं, नहीं तो सुई धागे से मोटा मोटा बड़ा बड़ा कच्चा कर दीजिए। कच्चा करके सिलाई करने में आसानी होगी, नहीं तो पिन लगा दीजिए जैसे मैंने लगाई है। ये देखिए मैंने पिन लगा दी है। और बस अब इसके ऊपर मैं करूँगी सिलाई। तो ये आपको दिख ही रहा होगा कितना कलरफुल, कितना बढ़िया तरीका मैंने आपको बता दिया है। बहुत ही आसान तरीका है। और पाइपिंग लगाने के बाद मोटी पाइपिंग लगानी है और मोटी पाइपिंग लगाने के बाद बहुत ही अच्छा दिख रहा है ये। तो बस ऐसे ही पूरी सिलाई कर देनी है। ये देखिए तो बस ऐसे ही पूरी सिलाई कर देनी है। ये देखिए मैंने कर दी है पूरी सिलाई और इतना सुंदर लग रहा है ये। तो चलिए ये देखिए कितना सुंदर बन के तैयार हुआ है और बहुत ही आसान तरीका है ये। और कितनी आसानी से मैंने ये बनाया है आपने देखा है। और अगर आपको ये video achcha lage तो LIKE और SHARE करने के साथ SUBSCRIBE करना बिल्कुल ना भूलें।
तो चलिए अब मैं नई video लेके आपके लिए जल्दी आऊँगी। तब तक के लिए बाय।